अब दोस्तो वेल्कम टू हरा लेंड आज अपके लिए एसी मुवी लेकर आहा हूं जो कि वहते डिस्टरबिंग है इस मुवी का नाम है क्लीनिक और यह मुवी टूटावसनट्वेंटिटिस्री मेलिज वही थी मुवी बहुते disturbing है और यह एक medical horror movie है तो इस वीडियो को पूरा इन तक जरूर देखना तो दोस्तो कहानी शुरू होती है Lana नाम की एक लड़की से जो कि एक forest में किसी से डर कर भाग रही थी कुछ दूर तक तो भागती जाती है लेकिन एक जग़े पर उसका पेर लेक्टियों में फस जाता है जिस वज़े से वो भाग नहीं पाती है और कोई अंजान आदमी आकर Lana को पकड़ लेता है उसके बार में कहानी एक कलब की तरफ आती है जहाँ पर कुछ स्ट्रीपर्स डांस कर रही थी और तब भी हम इस स्टोरी की में लिड लीसा को देखते हैं और वो भी एक स्ट्रीपर थी लेकिन उसको उसके डांस के ज़्यादा पेसे नहीं मिलते थे क्योंकि लीजा का बाड़ी स्ट्रक्चर बागी लड़कियों के जिसा नहीं था वो बहुती ज़्यादा स्लिम थी जोकि आज के ज़्यादा तर मर्दों को पसंद नहीं थी और लीजा ने भी बागी लड़कियों की तर आज तक कोई भी सर्जरी नहीं करवाई थी कलप के अंदर लीजा की एपरेल नाम की एक दोस्त थी जिसकी बोड़ी लोगों को बहुती पसंद आती थी और एक बादांस करने पर ही लोग एपरेल को बहुत सारे पेसे दिया करते हैं और इतने पेसे लीजा दस बादांस करके नहीं कमा पा रही थी तो इसलिए लीजा एपरेल से टिप्स मांगती है कि वो कैसे उसके तरफ पेसे कमाएं और डांस करने के टाइम वो कैसे मूज करें कि लोग खुशी से उसे एक्स्टा पेसे देखर जाए तब एप्रिल लिजाओ को ब्राजिलेंट बट इंप्लांट्स के बारे में बताती है और एप्रिल ना खुद अपनी बॉड़ी पर एक प्रोसीजर करवाया हुआ था और एप्रिल लिजाओ को डॉक्टर का नाम भी बता देती है जिसने उसके प्लास्टिक सरजरी की थी लेकिन लिजाओ को लगता है कि यह सरजरी बहुत महेंगी होगी पर एप्रिल उससा समझाती है कि उसे सरजरी करवा लेने चाहिए त्योंकि इसके प्रैस एक कार से भी सस्ती है एप्रिल के जाने के बाद में रूम में कुछ हो डांस राती है जिनकी बॉड़ी को देखकर लिजा अपनी बॉड़ी को लेकर और भी ज़्यादा इंसिक्यूर फिल कर रही थी फिर लिजा कलब के मालिक लिओ के पास मज़ाती है और उससे कुछ दिनों के चुट्टिया मांगती है पहले तो लिओ लिजा के चुट्टिया को देने से मना करता है और तब लिजा उसे अगले हफ़ते ओवर टाइम करने का प्रॉमिस करती है जिसके बार में उससे चुट्टी मिल जाती है फिर हम देख पाता है कि लिजा का एक दो साल का बेटा भी है और उसी का करचा चलाने के लिजा इस बार में स्ट्रिपर का का काम करती थी लिजा आज बहुते ज़्यादा लेट हो गई थी तो इसलिए उसकी वेबी सीटर लिजा के अपर गुस्ता थी और लिजा से ओवर टाइम के पेसे भी मागती है दूसरी तरफ हम एक आदिम को देखते है जो कि अपनी कार से बलासा एक प्लास्टिक बिक निकाल कर रोल पर फिक कर चला जाता है सीन अगेन लिजा की तरफ आता है जहांपर लिजा इंटरनेट पर ब्राजिलियन बट लिफ्ट के बारे में देख रही थी तब हम लिजा की बॉइफेंड मेलकम को देखते हैं मेलकम मेडिकल के स्टेडी कर रहा था तो इसलिए वो अभी लिजा के रिस्पॉनसिबलिटी नहीं उठा पा रहा था वे दोनों कुछ दिर बाते करते हैं और उसके बारों सोजाते हैं फिर अगले दिन हम डिटेक्टिव ओवेंस को देखते हैं जो कि अपनी बिमार मा की देखबाल कर रहे थे और उसे समय उनके घर पर एक आदि में आ जाता है जो कि उसके घर का लोन देने को कहता है नहीं तो डिटेक्टिव का घर निलाम कर दे जाएगा डिटेक्टिव इस बात से बहुत उसा था और उस आदमी को अपने घर से भगा देता है फिर कोची तेरे के बार में एक क्राइम सीन से डिटेक्टिव के पास में कौल आता है और उस क्राइम सीन के लिए निकल जाता है क्राइम सीन पर हम उसी बॉड़ी को देखते हैं जिसे वो परसन प्लास्टिक बेर के अंदर रोल पर फिक कर गया था और ये बॉड़ी लाना की थी तो अब डिटेक्टिव ओवेंट को थोड़ी बत इन्वस्टिकेशन से पता चलता है कि लाना एक प्लास्टिक सर्जन थी और उसके ऑपरेशन के चलते हैं दो लड़के मारी जा चुकी थी अब यहाँ पर हम लीजा और मेलकम को देखते हैं लीजा मेलकम को डॉक्टर क्रिश के पास में लेकर आई थी जिसके बारे में उसे एपरेल ने बता रहा था और लास्ट मॉमेंट पर लीजा मेलकम को यह बताती है कि उसे ब्राजिलन बटलिफ्ट के सरजेरी करवाना है लेकिन मेलकम नहीं चाहता था कि लीजा बाकी लड़कियों की तरह इन सब चीजों में पड़े मेलकम लीजा को अपनी बाड़े के साथ थी खुश रहने को कहता है लेकिन लीजा ने ये बन बना लिया था कि उसे जिसे सरजेरी करवानी है और उसे इस बारे में डॉक्टर से पाथ भी करनी है तो इसलिए मेलकम को मुझबूरी में लीजा के साथ में डॉक्टर ट्रिश से मिलने जाना पड़ता है लेकिन डॉक्टर भी लीजा को सर्जरी करवाने से मना कर देता है क्योंकि लीजा को ब्लड क्लोटिंग के एक बिमारी है और ये सुनकर लीजा को बहुत ही बुरा लगता है फिर डॉक्टर के केविन से बाहर आने के बाद लीजा मेलकम से कहती है कि वो किसी दूसरे डॉक्टर के पास में जा रही है और लीजा के ब्लड क्लोटिंग के प्रॉब्लम को देखकर मेलकम उसे इन सबसे दूर रहने को कहता है इस बात पर दोनों के विश में आर्गुमेंट होना लगती है और तब डॉक्टर ट्रिश की रिसेप्शिनिस्ट वेनेसा उनसे बात करती है वेनेसा से लिजा को पता जलता है कि उसको ब्लड ट्लोटिंग की प्रोब्लम होने के बाद भी लिजा सरजरी करवा सकती है और वेनेसा लिजा को एक डॉक्टर के बारे में बताती है जो कि आदे प्रैस में उसकी सरजरी को करवा देगी उस सांतिव लिजा को एक कार्ड भी देती है और वेनेसा की इन बातों को सुनके लिजा बहुत ज़्यादा कुछ थी अब यहाँ पर डिटेक्टिव लाना के घर पर जाता है जहां पर वो एक लड़की के साथ मरेती थी और उस लड़की से डिटेक्टिव थोड़ी होद बात करके लाना के कार के तलाशी लेता है और लाना के कार में डिटेक्टिव को डॉक्टर टिश के कुछ डॉक्यमेंट्स मिलते हैं जिनने लेकर डिटेक्टिव वहां सा चला जाता है दूसरी तरफ रात को लिसा वेनेसा को कॉल करने के बारे में सोच रही थी लेकिन मेलकम उसे ऐसा करने से मना करता है क्योंकि वेनेसा के पास में कोई ID कार्ट तक नहीं था वो कौन है और किस डॉक्टर के बारे में बात कर रही थी उनें ये सब कुछ नहीं पता था लेकिन लिसा मेलकम की कोई भी बात नहीं सुनती है उसनों सरजेरी करवाने का अपना डिसिजन ले लिया था और इस समय मेलकम घर के कर्चे नहीं उठा पा रहा था तो इसलिए मेलकम भी उसे ज़्यदा कुछ नहीं बोर पता है अब अगले दिन हम डिटेक्टिव को डॉक्टर ट्रिश के क्लिनिक जाता हो देखते हैं जहांपर वो उनसे वेनेसा के बार में पूछते हैं पहले रण डॉक्टर ट्रिश अपने एंप्लॉयर के बारे में कुछ बता नहीं चाता था और उस दिन वेनेसा भी अपने आफिस नहीं आई थी लेकिन डिटेक्टिव उसे धंकी देता है कि अगर वो वेनेसा का एड्रेस उसे नहीं देगा तो वो उसके हर एक पेशन के घर में जाकर इंविस्टिकिशन करेगा उस तब डॉक्टर ट्रिश का पूरा बिसनस खराब हो जाएगा और इसे सुनकर डॉक्टर डेटेक्टिव को वेनेसा का एड्रेस देता है यहाँ पर हम लीजा और मेलकॉम को देखते हैं जो कि वेनेसा के कहे हुवे जगे पर सरजेरी के ले जाता है और उजगा किसे जंगल के बीचो बीच थी वहाँ पर एक घर भी था और वहीं पर इस सारे इलिगल सरजेरी भी हुआ गरती थी उस घर के अंदर जाने से पहला मेलकॉम फिर से एक बाल लीजा को सरजेरी नहीं जाने के समझाता है क्योंकि वह नहीं चाहता था कि लीजा की जान को इससे कोई भी खत्रा हो लेकिन लीजा कहां उसकी बात मानने वाली थी उसने तो ये मन बना लिया था कि उसे भी बाकी लड़कियों की तर एक परफेक्ट बोड़ी चाहिए और इसलिए लीजा उस घर के अंदर चली आती है मेलकम का भी उस दिन एक्जाम था तो वह एक्जाम देने के लिए निकल जाता है फिर अंदर जाने पर लीजा को रिसेप्टनिस्ट वेनेसा दिखती है और वेनेसा उसे बताती है कि वो यहाँ पर part time काम करती है उसके बाद वेनेसा लिसा का phone ले लेती है और वो उससे एक form sign करवाती है तो उस form में ऐसा लिखा था कि अगर surgery करते time लिसा को कुछ हो गया तो इसमें डॉक्टर के कोई भी जिम्मादारी नहीं होगी लिसा भी बिना कुछ सोचे समझे उस फॉर्म पर साइन कर देती है और अपने पेसे वेनेसा को दे देती है फिर लिसा लॉबी में बेटकर अपने सरजेरी का इंतजार कर रही थी और वहाँ पर हम और भी लड़कियों को देखते हैं जो कि सरजेरी के लिए थी पर अगले सीन में मंदर अपरेशन रूम में डॉक्टर को देखते हैं जो कि एक लड़की को सौ से काट रहा था और इसका सीधा सीधा मतलब यह था कि अब लिसा बहुती बड़े खत्रे में फस चुकी थी अब इस लड़की को मारने के बाद में डॉक्टर ने उस लड़की की बॉड़ी को एक प्लास्टिक बेग में पेक करकर रखा दिया था मतलब की डॉक्टर वही किलर था जिसने डॉक्टर लाना को मारा था और उसकी बॉड़ी प्लास्टिक से पेक करके रोल पर फेक दी थी फिर कुछ दिर के बाद में VENESA, Eilisa नाम की लड़की को अपरेशन त्याटर में लेकर जाती है और वहां पर डौक्टर Eilisa के उपर ब्राजिलन ब्रट लिफ्ट की सर्जरी करने लगती है अब लॉबी में किरी नाम की एक लड़की आती है और वो भी सर्जरी के लाई हुई थी दूसरी तरफ हम डिटेक्टिव को देखते हैं जो कि वेनेसा के घर पर आया था और वेनेसा के फादर फिलिप डिटेक्टिव से बात करने जाते हैं जहाँ पर डिटेक्टिव को पता चलता है कि फिलिप के छोटे बेहन एना प्लास्टिक सेजरी करवाते टाइम मारी जा चुकी थी और तब से उन लोगों ने वेनेसा को कभी नहीं देखा वो खुदी घर चोड़कर चली गई थी फिलिप बस डिटेक्टिव को वेनेसा के कार के बारे में बताता है जो कि उन्होंने उसे गिफ्ट की थी अब डिटेक्टिव के जाने के बाद फिलिप वेनेसा को कॉल करता है लेकिन उसका फोन वो इस मिल पर जा रहा था तो इसलिए फिलिप डिटेक्टिव के बारे में बता कर उसके लिए एक मैसेज छोड़ता है को उसके लिए सोरी बोल कर उस जगह को साफ करती है फिर वेनेजा उसा इसको करके जान से माडलती है और एसा करते हुए लिजाने सबकुछ देख लिया था और तब सब्रीना से उसके पीछे फटाती है लेकिन लिजा किसी तरः सब्रीना से जान बचा कर एक रूम में चुप जाती है और लिसा जिस रूम में चुपी हुई थी वहें पर लड़कियों की डेट बोडी पर रेक्षी हुई थी इदर दूसरी तरफ लॉबी में डाला और अमारा नाम की दो लेडी ब्राजिलियन बटलिफ्ट सरजरी के बारे में बाते कर रही थी और उन दोनों की बातों से तीसी लड़की रीटेट हो रही थी केरी को जल्दी से अपने सरजरी करवा के अपने घर पर जाना था और उसके बार बार आवज लगाने पर भी वहाँ पर कोई भी नहीं आ रहा था तो इसलिए वो अपरेशन रूम में जाकर डोर पर नौक करने लगती है तब सबरीना केरी को अंदर बुलाती है कुछ तरह के बार में केरी जब ड्रेस चेंज करके बार आती है तो उसे सबरीना कहीं नहीं नज़र आती है और उसे डूडने लगती है अचानक सबरीना केरी के सामने आती है और उसके सर पर बार बार वार करके वो उसे जान से माड डालती है दूसरे तरफ हम मेलकुम को देखते है जो कि अपने एक्जाम देना गया वा था लेकिन उसे बार बार लिजा के बारे में चिंता हो रही थी तो इसलिए वो एक्जाम नहीं देता है वो लिजा को लेने के लिए वापस उसके घर पर आ जाता है वो लिजा को कॉल लगाता है लेकिन उसका फोन नहीं लगता है और उपर से उस घर का डौर भी नहीं खोल रहाता इधर सबरीना ओपरेशन रूम में अलिसा की बट को काटने लगती है लेकिन वो उसे एनिस्ति सा देकर ब्रूशने करती है तो इसलिए अलिसा दर्द से लेकप नहीं है तो इसलिए दोनों बाहर निकलने का रास्ता डूने लगती है लेकिन बाहर जाने के सभी रास्ते लॉक्ड थे फिर दोनों एक रूम में जाते हैं जहां पर उन्हें कुछ चाबिया मिलती है और उनका यूज करके दोनों वेंटिलेशन और बाकी डूर को ख दोनों फिर पासी के एक रूम के अंदर चले आते हैं उस रूम के एक बैट पर अलिसा को उसलाकर रखा गया था जिसके हालत बहुती ज़्यादा खराब थी अमारा अलिसा के बाहर निकलने का रास्ता पूछती है लेकिन उसे इसके बारे में कुछ नहीं पता था अलिसा को कि पहले दोनों खुद को बाहर निकालें और पुलिस को इन सब के बारे में इंफॉर्म करें अलिसा उनसे रिक्वेस्ट कर रही थी कि वे लोग उससे छोड़कर ना जाए लेकिन दोनों ही उस रूम से चली आती है लेकिन उस रूम के बार निकलते ही सबरीना अमारों को प लिसा गूटने से डाला तरफ तरफ तलफ कर मारे जाती है इधर लिसा जब उस घर से बाहर निकलने का रास्ता जूंड रही थी तो सबरीना पीचे है से आकर उसे क्लॉर्वारम सुंगा कर उसे भ्हूंश कर देती है दूसरी तरफ अलिसा बहुत कोषि सक करके कीसी तरफ उस रूम का अलम बजा दीती है ताकि सबरीना उसके पास में आए और डाला और अमारों को भागने का मुखा मिले लेकिन उससे अभी तक यह नहीं पता था कि वे दोनों पहले सबरीना के हाथों मारी जा चुकी है उस अलम को सुनका सबरीना उसके पास में आती है और उससे भ गर के दोर के लोग को तोड़ता है और अंदर चलायाता है अंदर जाने पर उसे लड़कियों की डेट बोड़ी और उनके बाल दिखाई देते हैं दूसरे रफ डिटेक्टिव को वेनिसा की कार की लोकेशन पता चल चुकी थी और वो उसी लोकेशन पर जाने के लिए निकल था सबरीना भी चुपके से उस रूम में जाती है और एक चाको से मेलकम के पेर पर वार करके उसे जखमी कर देती है कि सबीना उस पूरी जगह उन सभी लोगों को एकसा जिलान वाली थी ताकि पुलिस तो कोई भी सबूत नहीं मिले यहाँ पर सब्रीना लिसा को बताती है कि उसे प्लास्टिक सर्जेरी करवाने वाली लड़किया और डॉक्टर से काफी नफरत है तो इसलिए वो उनको मार रही है अब कुछ दिर के बाद में अलिसा की खून बेने के का ब्रन मोथ हो जाती है तब ही वहाँ पर मेलकम आता है और लिसा की रज्सया खोलने के कोशिश करता है लेकिन उ लिसा की कोई हलब कर पाता उससे पहले अलिसा सब्रिने की सब्रीना की बेटी है सब्रीना की बैटी arrangements के सामने ऑना डॉक्टर लाना के पास में प्लास्टिक सरजेरी करवाने गई थी लेकिन दोनों की सरजेरी की वज़े से मौत हो गई दोनों अडल्ड थी और उन दोनों ने फॉर्म को साइन करके ही अपनी मर्जी से आपरेशन करवाया था तो इसलिए डॉक्टर लाना को कोट से कोई सजा नहीं मिलती तो इसलिए और सब्रीना ने बदला लेने के लिए साथ में मिलकर इस प्लान को बनाया पहले तो उन्होंने डॉक्टर लाना को मारा और उन लड़कियों को मारने लगी जो कि प्लास्टिक सरजेरी के बीचे पागल है सब्रीना सभी सबूत को मिटा कर अपनी नई लाफ शुरू करना च अब सब्रीना ने डिटेक्टिव की गन उठा ली थी ताकि वो लिसा को मार पाए लेकिन उससे पहली मैलकम पास में पढ़ हुए एक चाकू से सब्रीना के पेर पर वार करता है और तब लिसा उस गन को उठाकर सब्रीना को शूट करके उसा जान से मार रहती है फिर मैलकम लिसा के साथ में उस जग्रे से सेफली बाहर निकलता है अब हम वेनेसा के पेरेंट को देखते हैं जिनें वेनेसा की मौत की ख़बर मिली थी और उन दोनों ने अपनी दोनों बेटियों को खो दिया था दूसरी तरफ डिटेक्टिव की माँ को भूलने की विमारी थी तो इसलिए उन्हें तो पता ही ने चला था कि उनका बेटा मर चुका है इन सारे इंसिडेंट के बार में अब लिसा की लाइफ सरी ट्रेक पर आ चुकी थी और वे समझ चुकी थी कि सभी को अपने आपको एकसिप्ट करना चाहिए और खुद को प्यार करना चाहिए और कोई भ वी में हमने लीजा नाम के लेडी को देखा जो कि एक स्टिपर काम करती थी लेकिन उसकी बाड़ी अच्छी नहीं थी जिस वजह से उसे कम टिप मिलती थी फिर उसे उसकी एक फ्रेंड उसकी बाड़ी को सर्जेरी करवाने के लिए एक डॉक्टर का सर्जेशन देती है ले दोनों मिलकर प्लास्टिक सर्जन और ऐसा करवाने वाली लड़के को मार रहे थे लेकिन एंड मुव्मेंट पर डिटेक्टिव और मेलकम आकर लीजा को बचा लेता है और वो अपनी बॉड़ी से बहुत खुश थी तो दोस्तों मैं उम्मिद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर जूरू करना मैं आपके लिए एक हो इंट्रेस्टिंग वीडियो लेकर आने वाला हूं